एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे PACEMAKER POTENTIAL। हार्ट में PACEMAKER कौन होता है? एसए नोड। तो एसए नोड में जो मेम्ब्रेन के इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल में चेंजेस होते हैं उसको हम बोलते हैं PACEMAKER POTENTIAL। SA node में जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल है RMP, that is not constant. ये कंटिन्यूअसली अगर आप देखें यहाँ पे माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट से लेके माइनस फोर्टी मिली वोल्ट तक ये कंटिन्यूअसली चेंज होता रहता है। ये आपका माइनस सिक्सटी से माइनस फोर्टी तक डीपोलराइजिंग स्टेट तक आता है, मतलब माइनस फोर्टी क्या है यहाँ पे, थ्रेशोल्ड है। तो माइनस सिक्सटी से माइनस फोर्टी तक ये जाता है और इसको ऑटो एक्साइटेड करता है, यानी एसए नोड में ऑटो एक्साइटमेंट होता है और इसमें ये ऑटो रिदमिसिटी जनरेट करता है, जिसकी वजह से ये स्पाइक पोटेंशियल आता है और फिर वापस से ये, आ, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की तरफ वापस जाता है। अगेन फिर ये अपने आप ही माइनस सिक्सटी से माइनस फोर्टी तक जाता है और फिर आके आपके एक्शन पोटेंशियल को जनरेट करता है। तो ये जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल है that is not constant, basically ये चेंज हो रहा है माइनस फोर्टी से माइनस सिक्सटी से माइनस फोर्टी मिली वोल्ट तक। तो इस पार्ट को हम लोग बोलते हैं प्री पोटेंशियल। प्री पोटेंशियल या फिर इसी का नाम होता है PACEMAKER POTENTIAL। तो इसके हमारे काफ़ी सारे नाम हैं, इसको हम बोल रहे हैं प्री पोटेंशियल, यानी पोटेंशियल से पहले जो चेंज हो रहा है वो है आपका प्री पोटेंशियल, या इसी का दूसरा नाम है PACEMAKER POTENTIAL, या इसी को हम बोलते हैं डायस्टोलिक पोटेंशियल, क्योंकि जब हार्ट डायस्टोल में होता है तो ये पोटेंशियल चेंजेस आपके एसए नोड के अंदर हो रहे हैं और उसको दोबारा से ये एक्साइट करा के हार्ट एक इम्पल्स को जनरेट करते हैं। तो because of this characteristic of this pre potential, SA node के अंदर ऑटोरिथमिसिटी की कैरेक्टरिस्टिक होती है। वैसे ये कैरेक्टरिस्टिक एवी नोड में, परकिंजे फाइबर्स में, उनमें भी होती है, लेकिन क्योंकि एसए नोड का जो रेट है वो सबसे ज़्यादा है, दैट इज 72 पर मिनट, तो वो सबसे ज़्यादा है, इसलिए वो प्रीडोमिनेट करता है और हमारा पूरा हार्ट एसए नोड की बीट से ही कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो ये माइनस सिक्सटी से माइनस फोर्टी तक क्यों जा रहा है, इसका क्या रीज़न होता है? तो आप इसको इस तरीके से पढ़ेंगे कि सबसे पहले हम यहाँ से बात करते हैं कि रिपोलराइजेशन फेज से। ये हमेशा डीपोलराइजेशन फेज होती है, जहाँ हमारा माइनस से लेके पॉजिटिविटी की तरफ पोटेंशियल जा रहा है, उसको हम बोलते हैं डीपोलराइजेशन फेज। और जब वापस बेस, बेसिक की तरफ जा रहा है, बेस लाइन की तरफ, तो उसको हम बोलते हैं रिपोलराइजेशन फेज। तो ये इसकी डीपोलराइजेशन फेज है और ये है आपकी रिपोलराइजेशन फेज।
So we are starting from here cell. Repolarization phase इसमें आई के की वजह से होती है। आई क्या है? करंट है पोटेशियम की वजह से। इसमें क्या हो रहा है? बेसिकली पोटेशियम का इफ्लक्स हो रहा है। So we can just think that this is a SA nodal cell. SA node cell में यहाँ पर चैनल्स होते हैं। एसए नोड सेल में जो पोटेशियम है, पोटेशियम सेल से अंदर से बाहर आ रहा है, यानी कि पोटेशियम का क्या हो रहा है? इफ्लक्स हो रहा है। So because of this potassium efflux, अंदर से एक पॉजिटिव चीज बाहर आ गई, पोटेशियम आयन जो है अंदर से पॉजिटिव आयन बाहर आ गया, तो बाहर की तरफ कंपैरेटिवली एक निगेटिव निगेटिविटी डेवलप होगी और अंदर, सॉरी अंदर की तरफ निगेटिविटी डेवलप होगी और बाहर की तरफ पॉजिटिविटी डेवलप होगी। तो it means अंदर की तरफ ये towards, it is going towards more negativity, जो कि यहाँ पर ये फेज थ्री के फेज में रिप्रेजेंट हो रहा है। So this is because of potassium efflux repolarization हो रहा है। अब जब ये टूवर्ड्स अप्रोक्सीमेटली माइनस फोर्टी या माइनस फिफ्टी तक जाता है तो क्या होता है, यहाँ पे ये नॉर्मली आपका स्लोप ऐसे है तो ये स्लोप ऐसे जाना चाहिए, बट आप देख रहे हैं यहाँ पर ये स्लोप जो है वो कंपैरेटिवली कम होने लगता है, और ये स्लोप जो कम हो रहा है that is because of potassium efflux के कम होने की वजह से हो रहा है, और जिसको हम बोलते हैं आई के डीके, डीके माने कम होना। तो potassium efflux minus fifty millivolt के आसपास जाने पे कम होने लगता है और इसको हम बोलते हैं आई के डीके। तो ये पूरा का पूरा एक्चुअली प्री पोटेंशियल है, क्योंकि टुवर्ड्स डीपोलराइजेशन लेके जा रहा है, हम जो सेल जो मेम्ब्रेन है उसको टुवर्ड्स डीपोलराइजेशन लेके जा रहा है। तो first part of the pre potential is because of this I K D K, okay. उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे जाने पे ये माइनस फिफ्टी के आसपास जाने पे, माइनस फिफ्टी के आसपास जाने पे यहाँ पर एक दूसरे टाइप के चैनल्स खुलते हैं जिनको हम बोलते हैं फनी चैनल्स या एफ चैनल्स, ओके। ये फनी चैनल्स, इनको हम एच चैनल्स भी बोलते हैं, फनी चैनल्स और एच चैनल्स। इन चैनल्स के थ्रू क्या होता है कि सोडियम की परमिएबिलिटी बड़ी होती है, सोडियम की एंट्री शुरू हो जाती है, यानी कि सोडियम का इन्फ्लक्स होता है, but they are slow type channels, बहुत धीरे खुलते हैं ये और ये बहुत जल्दी क्लोज भी हो जाते हैं, मतलब अप्रोक्सीमेटली वन टू टू सेकेंड में ही तक ही खुलते हैं और क्लोज हो जाते हैं। तो इनके थ्रू सोडियम का इन्फ्लक्स होता है। और ये जो चैनल है कब खुल रहे हैं, जब हमारी सेल टूवर्ड्स हाइपर पोलराइजेशन है। ये ऊपर की तरफ जो आता है डीपोलराइजेशन है, वापस आना, उसको हम बोल रहे हैं हाइपर पोलराइजेशन। तो टूवर्ड्स जब माइनस फिफ्टी मिली वोल्ट है उसके आसपास में ये खुलने शुरू होते हैं इसलिए इनको हम बोलते हैं फनी चैनल्स, क्योंकि ये टुवर्ड्स हाइपर पोलराइजेशन खुल रहे हैं और इनके थ्रू सोडियम के साथ साथ पोटेशियम का भी थोड़ी परमिएबिलिटी इनके थ्रू होती है। क्योंकि ये सोडियम और पोटेशियम दोनों की परमिएबिलिटी इनके थ्रू हो रही है, इसलिए इनको हम फनी करंट या फनी चैनल्स कहते हैं। तो जो second part of the pre potential है that is because of this funny channels और funny current, and that is because of slow sodium influx. Okay, तो अब तक क्या हुआ, जो प्री पोटेंशियल है उसका फर्स्ट पार्ट I के डीके की वजह से हुआ। आई के डीके क्यों हो रहा है? क्योंकि पोटेशियम चैनल्स जो हैं जिनका इफ्लक्स हो रहा था तो उनका स्लो हो गया है due to slow efflux of the potassium channel, जिसको हम आई के डीके बोल रहे हैं। सेकंड पार्ट किस वजह से है? फनी करंट की वजह से, यानी कि इनके थ्रू स्लो सोडियम इनफ्लक्स हो रहा है। सॉरी, ये है आपका क्योंकि सोडियम अंदर जाते हैं, सोडियम इनफ्लक्स हो रहा है। और उसका जो थर्ड पार्ट है that is because of calcium. Calcium के भी ऐसे नोड में दो तरह के चैनल होते हैं, एक होते हैं ट्रांजिएंट कैल्शियम चैनल जिनको हम सी ए टी बोलते हैं, आई सी ए टी यानी कि current of calcium because of transient calcium channels. तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे दूसरे टाइप के चैनल हैं जो है आपके, sorry, so there are different type of channels जिनको हम बोलते हैं, uh, ट्रांजिएंट कैल्शियम चैनल्स। इन कैल्शियम चैनल्स के थ्रू कैल्शियम अंदर आ रहा है, कैल्शियम अंदर आ रहा है इसका मतलब पॉजिटिविटी अंदर बढ़ रही है क्योंकि अंदर एक पॉजिटिव आयन आ रहा है। तो ये जो है टूवर्ड्स थ्रेशोल्ड पहुंचने लगते हैं, माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट से ये माइनस फोर्टी मिली वोल्ट की तरफ जा रहे हैं, यानी कि निगेटिविटी कम हो रही है, पॉजिटिविटी बढ़ रही है, आप इस तरीके से कह सकते हैं। So third part of the pre potential is because of this I, this transient, uh, transient calcium channels. Okay, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि प्री पोटेंशियल का क्या क्या रीजन है। नंबर एक आई के डीके, नंबर दो फनी चैनल्स। फनी चैनल्स में क्या हो रहा है, सोडियम का इन्फ्लक्स हो रहा है। सो आप कह सकते हो sodium influx but it is slow, slow sodium influx. And third part of pre potential is because of transient calcium channels. Transient का मतलब होता है जो थोड़े टाइम के लिए खुलते हैं, ट्रांजिएंट कैल्शियम चैनल्स, और इनके थ्रू क्या हो रहा है, कैल्शियम का इन्फ्लक्स हो रहा है। So because of these three reasons, that is a prepotential is developed in the SA node or pacemaker, and because of this the potential goes from minus forty, minus sixty to minus forty millivolt, which is threshold. Minus forty millivolt is the threshold for SA node potential. इसकी वजह से ऑटोरिथमिसिटी होती है। तो एसए नोड में जो ऑटोरिथमिसिटी का रीजन है that is pre potential, और इनका ये हमने तीन रीजन पढ़ लिए। उसके बाद इसमें एक्चुअल एक्शन पोटेंशियल डेवलप होता है और जो होता है लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल की वजह से, यानी कि ये चैनल्स काफ़ी देर तक खुले रहते हैं, इसलिए इनका नाम है L channels, long lasting calcium channels. तो इनके थ्रू क्या होता है, कैल्शियम का इन्फ्लक्स होता है, यानी कैल्शियम अंदर जाता है, और ये कैसे चैनल है, long lasting calcium channels. Okay, तो ऐसे नोड में आपका प्री पोटेंशियल है एंड एक्चुअल डीपोलराइजेशन है एंड then repolarisation है। Repolarization is because of potassium efflux. Understand? So this is a characteristic जो पे एसए नोड में ये स्पेशल मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है। जो आपकी एक्शन पोटेंशियल इन एट्रिया है एंड वेंट्रिकल है वो डिफरेंट होता है, यानी कि हार्ट में हम जो पोटेंशियल पढ़ते हैं वो दो तरह के हैं। एक PACEMAKER POTENTIAL जो PACEMAKER टिश्यू में होता है, चाहे वो एसए नोड हो, एवी नोड हो, परकिंजे फाइबर्स हो। दूसरी तरह का जो टिश्यू है एट्रिया एंड वेंट्रिकल टिश्यू में जो होते हैं, जिनका ग्राफ इस तरीके का होता है, जिसमें ये फेज़ फोर होती है, zero, one, two, three and four. और इसी को हमने यहाँ पर कंपेयर किया है कि जो ये वाली फेज़ है जीरो, वो आपकी जो एक्शन पोटेंशियल की जो डीपोलराइजेशन की फेज़ है उसको हमने जीरो फेज़ बोला। इसमें वन और टू फेज़ नहीं है, डायरेक्टली आपका रिपोलराइजेशन शुरू हो गया, इसलिए इस फेज़ को हमने थ्री बोला। और फिर जो स्ट्रेट लाइन है यहाँ पे जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल है उसको फोर बोला, यहाँ पे प्री पोटेंशियल को हमने फोर बोला। तो ये ध्यान रखने की बात है कि एसए नोड के पोटेंशियल में हम तीन फेजेस पढ़ते हैं और जिनका नंबर जो है जीरो, फिर उसके बाद वन टू नहीं है, थ्री है और फिर फोर है। तो फ्री पोटेंशियल की जो फेज होती है उसको फेज फोर बोलते हैं, ठीक है। अब हम इन दोनों जो आपका ये एसए नोड का जो पोटेंशियल है, PACEMAKER POTENTIAL है, उस पर सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन का क्या इफेक्ट होता है और पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन का क्या इफेक्ट होता है, इनको पढ़ते हैं। यहाँ पे हमने दो ग्राफ लिए हैं, जिसमें पहले ग्राफ में ये प्री पोटेंशियल चल रहा है, यहाँ पर हमने सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन किया। तो सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन से क्या निकलेगा, नॉर इपीनेफ्रिन। नॉर इपीनेफ्रिन कहाँ वर्क करेगा, ये वर्क करेगा बीटा वन रिसेप्टर्स पे। सिंपैथेटिक के रिसेप्टर्स अल्फा बीटा होते हैं, तो यहाँ पर ये बीटा में बीटा वन पे रिसेप्टर पे काम करता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो जहाँ आपने स्टिमुलेशन दिया उसके बाद से देखो ये दूर दूर आ रही थी फेजेस, अब ये पास पास हो गई सारी की सारी, ठीक है। इनकी वजह से जो ये प्री पोटेंशियल था, इसका जो स्लोप था, अब ये पहले ऐसे था, अभी थोड़ा ऊपर हो गया, तभी तो पास पास आएंगी, यानी कि जो इनका स्लोप है वो क्या हो गया, बढ़ गया। तो इसमें जो प्री पोटेंशियल का जो स्लोप है वो इंक्रीज हो जाता है, सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन में जो ये प्री पोटेंशियल था, अब इसका स्लोप ऐसे हो गया, ये ऐसे हो गया, तो प्री पोटेंशियल का स्लोप इंक्रीज हो गया और ये जो फ्रीक्वेंसी है एक्शन पोटेंशियल की वो बढ़ गई, यानी कि उतने टाइम में अब जैसे जिसमें सेम टाइम में दो आ रहे थे, अब ये तीन या चार आ रहे हैं, तो इसका मतलब इनकी जो फ्रीक्वेंसी है प्री जो पोटेंशियल्स की फ्रीक्वेंसी है वो आपकी इंक्रीज हो रही है। तो इससे क्या होता है, हार्ट रेट इंक्रीज होता है। और आप जानते भी हैं कि सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन से हार्ट रेट इंक्रीज होता है। तो ये बीटा वन रिसेप्टर के थ्रू हो रहा है, प्री पोटेंशियल का स्लोप इंक्रीज हो रहा है। और ये काम कैसे करते हैं, ये बेसिकली जो लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल्स हैं उनकी एक्टिविटी को बढ़ा देते हैं। तो ये जो एल चैनल्स हैं यानी लॉन्ग लास्टिंग कैल्शियम चैनल्स हैं, उनकी एक्टिविटी को बढ़ा के ये इसको डीपोलराइजेशन, जल्दी जल्दी डीपोलराइजेशन कर रहे हैं। इस तरीके से ये वर्क कर रहे हैं। तो और इस हम इफेक्ट को बोलते हैं, क्योंकि हार्ट रेट का जो इफेक्ट है उसको बोला जाता है क्रोनोट्रोपिक इफेक्ट। तो इसको हम बोलते हैं क्रोनोट्रोपिक इफेक्ट। पर ये कैसा है, ये है आपका positive chronotropic effect. Heart rate increase हो गया, इसको हम बोल रहे हैं कि ये सिंपैथेटिक स्टिमुलेशन का इफेक्ट है, पॉजिटिव क्रोनोट्रोपिक इफेक्ट। अब आता है पैरासिम्पैथेटिक का इफेक्ट। पैरासिम्पैथेटिक को देखो आप, यहाँ पर आपने वैगल स्टिमुलेशन किया, तो वैगल स्टिमुलेशन होने से जो प्री पोटेंशियल का स्लोप था, ये प्री पोटेंशियल था, ये पहले ऐसे था लेकिन अभी ऐसे हो गया, ये देखो ऐसे हो गया। तो प्री पोटेंशियल का जो स्लोप है, इसका एंगल पहले ऐसे बन रहा था, अब ये एंगल जो है ऐसे बन रहा है, यानी कम हो गया। तो प्री पोटेंशियल का स्लोप कम हो गया बाय the vagal stimulation. और अब देखो पहले पास पास आ रहे थे, अब इसी वजह से ये दूर दूर हो गए हैं, ठीक है। तो ये जो वैगल स्टिमुलेशन है ये आपका M2 receptors के थ्रू होता है, वहां रिसेप्टर्स होते हैं M2 receptors, ठीक है। M2 receptors के थ्रू पैरासिम्पैथेटिक स्टिमुलेशन या वैगल स्टिमुलेशन काम करता है। और ये क्या कर रहा है, प्री पोटेंशियल का जो स्लोप है उसको ये डिक्रीज कर रहा है। और ये कैसे काम करता है, ये बेसिकली जो पोटेशियम कंडक्टेंस है उसको इंक्रीज करता है, और साथ में जो सोडियम चैनल की सोडियम कंडक्टेंस है, यानी कि जो फनी करंट्स हैं, funny currents, funny channels currents, उनको इंक्रीज कर देता है। Okay, so these are the reasons जो वैगल स्टिमुलेशन ये इसके थ्रू काम कर रहा है, क्योंकि सोडियम कंडक्टेंस बढ़ेगा और जो आपका, सॉरी ये इसको नहीं करेगा, सोडियम कंडक्टेंस को ये खाली इंक्रीज करता है, क्योंकि सोडियम कंडक्टेंस को इंक्रीज करने से क्या होगा, जो रिपोलराइजेशन है वो आपका लंबे टाइम तक रहेगा। ओके, और जो आपका फनी चैनल्स हैं, ये जो सिंपैथेटिक है ये फनी चैनल्स को स्टिमुलेट करता है, मतलब ये आपका जो कैल्शियम चैनल्स हैं उनको भी स्टिमुलेट करता है, कैल्शियम लॉन्ग लास्टिंग को इंक्रीज करता है उनके कंडक्टेंस को, और जो फनी करंट्स हैं यानी एफ जो करंट्स हैं ये उनको इंक्रीज करता है, क्योंकि सिंपैथेटिक डीपोलराइजेशन जल्दी जल्दी कराएगा और जो वेगल है वो रिपोलराइजेशन थोड़ा देर तक कराएगा, जिसकी वजह से जो आपका हार्ट रेट है वो कम हो जाएगा। So these are the effects on sympathetic stimulation, sympathetic effect of sympathetic stimulation and parasympathetic stimulation on these pacemaker potential. Okay, so thank you so much students.